नमस्कार स्वागत है आपका मेरे चैनल में हमें आपके लिए बहुत ही प्यारा सा नेटिंग पैटन लेकर रही हूं जिसे आप लेडिस जैंड्स दोनों के ही प्रजक्त में इस्तमाल कर सकते हैं यह बनाने में बहुत ही असान पैटन है और देखने में बहुत ही सुन्धा लगता है एस्पेशली यह जैन स्वेटर में बहुत ही अच्छा लगता है आप इसको चाहें तो पूरी स्वेटर में बनाईए चाहें कोटी पे बनाईए बहुत ही प्यारा बनकर यह डिजाइन आत सिलाई पे बीस फंदे लिए हैं उल्टी तरफ से मैंने उल्टे फंदे बुनते हुए सिलाई बनाई है और मैं सीधी तरफ आ गई हूँ अपने बॉर्डर के बाद राइट साइड से इस पैटन को स्टार्ट करना है इस पैटन है तो चलिए इसको हम बनाना शुरू करते हैं रो वन है हमारी ये राइट साइड से एजिंग का फंदा सिलिप करेंगे उसके बाद अगले एक फंदे को हम उल्टा बनाएंगे उसके बाद हमारा ये रपीट पैटन चलेगा साथ फंदों पे दो फंदे सीधे दागा अपनी दर्फ करेंगे पांच फंदे उल्टे अब देखें दो फंदे सीधे पांच फंदे उल्टे यह हमने साथ फंदे रपीट करते हुए जाना है अपनी बूरी रो में रूब बन में यही साथ फंदे रपीट होते हुए जाएंगे और जो लास्ट में फंदे बचेंगे वह आपको दिखाती हूँ देखें फिर से हमने दो फंदे सीधे बनाए पांच फंदे उल्टे बनाएंगे यह दूसरी बार हमारा पैटर्न रपीट हुआ अब हमने दो फंदे सीधे बनाने है जैसे हमने स्टार्टिंग में दो फंदे सीधे बनाए थे और पहला जो हमारा पैटर्न था वह एक सीधा फंदा था तो वह ही हमने पर्ल वान स्टेच करना है लास्ट में और जो एजिंग का फंदा है वो सीधा बनेगा तो रोवन राइट साइड पर्ल वन उसके बाद रिपीट पैटर्ण चलेगा निट टू एंड पर्ल फाइव उल्टी तरफ आगे हैं हम हमारे पैटर्ण की ये सेकेंड रो है अब देखें जिनका बंदा स्लिप करने के बाद जो जैसा बंदा दिख रहा होगा हमने वैसे ही बनाना है मैं एक रो आपको ये रॉंग साइड से दिखा देती हूं बना के उसके बाद मैं ये स्किप करूंगी देखें मुझे इस तरफ से दो सीधे दिखें ये सीधे दिख रहे हैं तो मैं इनको सीधा बूनओंगी अब अगले फंदा देखें मुझे सीधा दिख रहा है तो मैं ये भी सीधा अब दागे को अपनी दर्फ करोंगी देखें अगला फंदा उल्टा दिख रहा है तो उल्टा बनाएंगे तो मतलब जो फंदा हमें जैसा दिखेगा वैसी ही उसकी बुनाई करनी है सीधा दिखेगा तो उस पर सीधा बुनेंगे उल्टा दिखेगा तो उल्टा बनाएंगे हर बार रांग साइट से हमने इसी पैटर्न को फालो करना है मतलब निट पे निट स्टेच करना है और पूरी रो रांग साइट से इसे तरह से हमने बनाते हुए कमिलेट कर लिनी है लास्ट एजिंग का पंदा हमारा उल्टा बनेंगा अब हम आगे हैं सीथी तरफ और ये हमारे पैटर्ण की रो थ्री है राइट साइड से अब देखें पहला फंदा जिंग का स्लिप करेंगे उसके वाद पैटर्ण देखें किस तरह से बनेगा दो सीथे फंदे दिखाए दे रहे हैं हमें ये हमने ट्विस्ट करने हैं मतलब ये वाला फंदा हम बाहर लेके जाएंगे और जो अगला फंदा है उसको हम लेफ्ट वाली साइड लेके जाएंगे तो ट्विस्ट करेंगे दो फंदो को इस तरह से उसके बाद एक फंदे को सी सिझे ले जाएंगे और जो उल्टाफंदा है उसे आगे ले आएंगे उसको इल्टा बुनेंगे और जो सीधे फंदे पर advanced बना लेंगे तो यह हमने twist किया उसके बाद आगे देखें अब हमने यह twist करने के बाद तीन फंदे उल्टे बनाए हैं पर्ल फ्री स्टेचीज तो इसी को हमने repeat करते हुए जाना है आगे जितने भी हमारे needle पर स्टेचीज हैं देखें एक बार फिर से repeat करके आपको दिखाती हुं में दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे यह जो सीधा फंदा है इसको उल्टे के साथ ट्विस्ट करेंगे यूं करके और पहले हमने निट बन करना है जानी एक फंदा सीधा बुनना है फिर अगला फंदा उल्टा बनाना है फिर हमने इसको ट्विस्ट करना है उल्टे फंदे क साथ सीधा फंदा पिछे ले जाएंगे उल्टा आगे ले आएंगे दोनों को ट्विस्ट करेंगे और फिर एक उल्टा बनाएंगे और फिर एक सीधा बनाएंगे और फिर अगले तीन फंदे उल्टे बनेंगे तो यही रिपीट करते हुए जाना है आमने अपनी पूरी रो 3 right side में twist 2, knit 1, purl 1, twist 2, purl 1, knit 1 and purl 3. written instructions की अबरिवेशन आपको description box में मिल जाएगी, आप वहाँ से detail में देख सकते हैं. लास्ट आइजिंग का पंदा हमारा सीधा बन गया तो रो 3 राइट साइड से हमारी कंप्लीट हुई अब हम आगे हैं उल्टी तरफ रॉंग साइड और जैं हमारी पैटर्न की रो 4 है तो देखें उल्टी तरफ से रोंग साइड से हमने जो जैसा पंदा दिखाए देगा वैसे बनाएंगे सीधे पे सीधी बुनाई होगी और उल्टे पे उल्टी बुनाई होगी तो मैं यह आपको भी पूरा कंप्लीट करके रो दिखाती हूँ wrong side हमारी complete होई अब हम आगे हैं सीधी तरफ right side से हमारी ये row 5 है slip करेंगे पहला पंदा उसके बाद एक फंदा सीधा बनाएंगे knit one stitch दो फंदे उल्टे purl two stitches दागा पिछे करेंगे अब जी सीधा फंदा आ गया इसको हमने twist करना है इसको twist करेंगे यूँ करके और फिर हमारा ये पहले उल्टा पंदा आएगा तो इसको हम परल करेंगे और अगले पंदे को हम सीधा बनेंगे यूँ करके दागा अपनी तरफ करेंगे अब हमने एक फंदा उल्टा बनाना है यहाँ पर दागा पीछे करना है और यहाँ पर देखें इसको फिर से twist करेंगे यूँ करके इसको सीधा बनाएंगे और अगले पंदे को हमने उल्टा बनाना है अब बीच का यो पंदा है उसको हमने उल्टा बनना है दो पंदे हमने उल्टे बनाए अब फिर से हम twist करेंगे और चेन को बाहर ले जाएंगे एक को उल्टा बनाएंगे और अगले पंदे को सीधा बनाएंगे बनाएंगे तो इस तरह से हमारे यह डिजाइन जो है वह फैल रहाय स्टार्टिक में दो थे फिर उसको हम बाहर वाली साइड लेकर जा रहे हैं लैप्त और राइट साइड इसको हम लेकर जा रहे हैं twist करते हुए इस तरह से फिर से आगे ट्विस्ट करेंगे फंदे को और एक सीधा और फिर उल्टा फंदा बनेंगा अगला फंदा भी उल्टा और फिर हम देखेंगे हमारे पास लास्ट में ये बचा हुआ है सीधा फंदा तो ये सीधा ही बना लेंगे और रेजिंग का फंदा हमारा सीधा रहेगा तो row 5 राइट साइड से हमारी complete हुई अब हम आगे हैं उल्टी तरफ और ये हमारे pattern की row 6 है राउंग साइड से तो देखें मैं पहला फंदा स्लिप करेंगे उसके बाद जो जैसा फंदा दिख रहा है वैसे ही बनेंगे सीधे बे सीधा उल्टे बे उल्टे की बुनाई होगी तो ये मैं आपको complete करके दिखाती हूँ रूज 6 हमारी complete होई उल्टी तरफ से अब हम आगे हैं सीधी तरफ और ये हमारे pattern की रूज 7 है एजिंग का फंदा स्लिप करने के बाद एक फंदा सीधा बनाएंगे और तीन फंदे अब आपने उल्टे बनाने है पर्ल त्री स्टिचिस उसके बाद हमने इसको twist करना है ये देखें ये सीधा फंदा इसको twist करेंगे उल्टे के साथ पहले उल्टे फंदे की बुनाई करेंगे और फिर हम अगला सीधा बता बुनेंगे ये सीधा रहेगा चेन वाला अब आगे हमने उल्टे फंदे बनाने है एक, दो, तीन और ये चार, चार फंदे हमारे उल्टे हुए अब हमने इसको twist करना है, उल्टेपंदे को बाहर ले आएंगे इस तरह से ओर फिर इसको हम उल्टा बुनेंगे और अगले फंदे को हमने सीधा बुनना है, twist करने के पाद जो हमारे स्टार्टिंग से दो दो फंदे सीधे थे, वो हमने expand करते हुए सीधे ही बनाने हैं बागी बीच में सारे फंदे हमारे उल्टे ही बनेंगे सीधे तरफ से लास्ट आजिंग का फंदा भी हमारा सीधा रहेगा राइट साइड से रो 7 हमारी कम्प्लीट हुई अब हम आगे हैं उल्टे तरफ राउंग साइड और यह हमारी पैटन की एड़्थ रो है अब उल्टी तरफ से वैसे ही हमने बनाना है सीधे पे सीधा फंदा बनेंगा और उल्टे पे उल्टा फंदा बनेंगा मैं कम्प्लीट करके दिखाती हुँ यह वली रो आपको अब देखें हम आगे हैं सीधे तरफ राइट साइड और यह हमारे पैटन की रो नाइन है पहला फंदा एजिंग का स्लिप करेंगे अब हमने जो दोनों फंदों को बार एक्सपेंड किया था लेफ्ट और राइट के साइड अब हमने उनको दोनों को अंदर की तरफ जोड़ना है तो इस तरह से अब हमने अंदर की तरफ इनको ट्विस्ट करना है जो सीधे फंदे हैं चेन वाले वो हम अंदर की तरफ ट्विस्ट करेंगे तो इस तरह से आप इसको बनाएंगे देखें ट्विस्ट करेंगे एक उल्टा बनाएंगे एक सीधा फिर दो फंदे उल्टे बनेंगे फिर हमने ट्विस्ट करना है फंदो को पहले फिर सीधा बनेंगा और फिर अगला उल्टा बनेंगा फिर हमने ट्विस्ट करने हैं दो फंदे, सीधे फंदे को अंदा ले जाएंगे और उल्टे को बाहर ले आएंगे ये देखें, उल्टे को उल्टा बनाया और सीधे को हमने सीधा बुन लिया बीच के फंदे जो है वो उल्टे बनेंगे देखें इस तरह से अब हम अंदर की तरफ मोड़र रहे हैं अपनी जो सीधे फंदो वाला डिजाइन है तो आगे हमने देखें ये उल्टा बनाया अब हमने इसको भी उल्टा बनायेंगे और उसके बाद इसको ट्विस्ट करेंग इन फंदो को सीधे फंदे को फिर अंदर लेके आएंगे और अंदर वाला जो उल्टा फंदा है वो बाहर जाएगा तो इस तरह से हमने इसको सीधा बनाया और अगले फंदे को हमने उल्टा बन लेना है आगे वी जही पैटन चलेगा सीधा पनता अंदर बोजाएगा और उल्टे वाला बाहर आएगा इसको हम परल वाइस बनाएंगे और इसको हमने सीधा बुल लेदा निट वान स्टेच बीच के फनते जो है वो उल्टे बनेंगे इसको हमने ट्विस्ट करना है तो सीधा फंदा जो है वो अंतर लेके आएंगे और ये वाला उल्टा बाहर जाएगा तो इस तरह से twist करके हमने पहले सीधा बुनना है knit one और बाद में हमने एक उल्टा बुन लेना है purl one और last एजिंग अफंदा हमारा सीधा रहेगा तो row nine right side से हमारी complete हुई अब हम आगे हैं उल्टी तरफ और ये हमारे pattern की row 10 है एजिंग अफंदा slip करने के बाद ten wrong side से complete करके दिखाती हूँ अब हम आगे हैं सीधी तरफ और ये मारे pattern की row 11 है राइट साइड से पहला फंदा आइजिंग का slip करेंगे उसके बाद हमने एक फंदा उल्टा बनाना है purl one stitch दागा पीछे करेंगी अब हमने twist करना है देखें इस तरह से ये वाली जो सीधे फंदे वाला डिजाइन है इसको हम अंदर लेके आएंगे इस फंदे को दो फंदे ट्विस्ट करने के बाद एक फंदा उल्टा बनाएंगे और अगला फंदा सीधा बनेंगा इस तरह से फिर देखें आगे ट्विस्ट चलेगा फिर हमने ट्विस्ट करना है सीधे को अंदर ले आना है और उल्टे फंदे को बाहर ले जाएंगे तो इसको हमने सीधा बुनना है knit one stitch और अगले को हमने उल्टा बुनना है परल one stitch दो पंदे अगले इसमें उल्ठे बनेंगे, दो पंदे उल्ठे, अब हमने ट्विस्ट करना है फिर से अंदर लेके जा रहे हैं इस डिजाइन को, तो हमने इस पंदे को अंदर ले जाना है, और उल्ठे घोल्टा बनेंगे, और जो चेन वाला सीधा पंदा दिख रहा है, ये सिधे फंदे को फिर हम अंदर लेके आएंगे इस तरहें से वो ट्विस्ट करेंगे पहले सिधा बुनेंगे कि और अगला फंदा हम उल्टा बनाएंगे कि बीच के जो फंदे हैं कि वो उल्टे हमनेंगे फाकी ट्विस्ट करेंगे तो यहों करके हम ट्विस्ट करते हुए जाएंगे और उल्टे को लड़ा बुनेंगे और जो ट्विस्ट किया हुआ सेधा बंदा होगा उसे हम सेधा ही बनाएंगे एक बंदा उल्टा बनेगा इस तरह इसे ट्विस्ट करने के बाद और अगला बंदा सीधा बनेगा लास्ट आइजिंग का बंदा हमारा सीधा रहेगा तो रो 11 राइट साइड से हमारी कम्प्लेट हुई अब हम आगे हैं राउंग साइड और ये हमारे पैटन की रो 12 है उल्टी तरफ से जो फंदा जैसा दिखेगा वैसा बनाते हुई जाएंगे तो ये मैं आपको रो 12 राउंग साइड से कम्प्लेट करके दिखाती हूँ अब हम आगे हैं सीधी तरफ और ये हमारे पैटन की रो 13 है पहला फंदा स्लिप करेंगे उसके बाद दो फंदे उल्टे बनाएंगे अब जे दोनों सीधे फंदे हैं इनको हमने दोनों को सीधा बनाना है निट टू स्टेचिज दागा अपनी तरफ करेंगे अगले तीन और और वह हमारे पाबल नियों का रपीड पैटन चले गा देखें दो वंदे इल्टे दो सीधे और तीन फिर अब यहको इस तरह रोड़े तो इस तरह से ऑल थे एक सब्भान कर लिए और सिधे एक अठरा कर लिएकर अगले तीन पैटने हमारे उल्टे बनेंगे एक 2 ऊअ और यह तीन अब जो आगे दो फंदे हैं सीधे इनको हमने कठा सीधा बूलने ना है एक फंदा उल्टा और लास्ट का एजिंग का हमारा सीधा बंदा बनेंगा तो रो थर्टीन राइट साइड से मारी कंप्लीट हुई अब हम आगे हैं उल्टी तरफ राउंग साइड और यह हमारे पैटन की रो 14 है पहला फंदा स्लिप करने के बाद जो जैसा बंदा दिख र पहले तरफ राइट साइड और यह हमारे पैटन की रो 15 है पंदर भी स्लिप करने के बाद दो फंदे उल्टे बनाएंगे पर्ल टू स्टीचीज तागा पिछे करेंगे अब हमने इन दोनों को ट्विस्ट करना है दोनों सीधे हैं दोनों को आपस में केवल जैसे डालते है वैसे ट्विस्ट करेंगे यूं करके और उसके बाद इन दोनों को एके करके हमने सीधा बुनना है एक और यह दो दोनों को सीधा बुन लिए एके करके उसके बाद अगले तीन फंदे हमने उल्टे बनाने हैं यह चार होगे अगले तीन फंदे उल्टे एक दो और यह तीन तीन पंदे उल्टे यही साथ फंदों पे रबीट बैटन चलेगा दो फंदे उल्टे को तुइस्ट करेंगे दोनों फंदो को दोनों सीधे फंदो को ट्विस्ट करेंगे और उसके बाद इन दोनों को सीधा बुनेंगे एक और ये दो दूनों सीधे बुनें फिर आगे हमने उल्टे फंदे बनाने हैं पर्ल थ्री स्टिचीज बस इस रो में यह सीधे फंदे हैं उनको ट्विस्ट करना है बाकी उल्टे तो उल्टे ही बनेंगे रो 15 राइट साइड पर्ल टू ट्विस्ट टू निट टू एंड पर्ल थ्री यह करते हुए जाएंगे पूरी रो में जितने भी फंदे हैं लास्ट का हमारा एक फंदा उल्टा बनेंगा और एजिंग का फंदा सीधा बनेंगा अब हम आगे हैं उल्टी तरफ रॉंग साइड और यह पैटर्न की 16 रो है पहला फंदा स्लिप करने के बाद जो जैसा फंदा दिख रहा है वैसे ही बनाएंगे उल्टे फंदे पर उल्टा बनेंगे और सीधे पर सीधी बनाई करेंगे तो यह रो में आपको कंप्लीट करक दिखाती हूँ यह देखें कंप्लीट हुई हमारी 16 रहीं कंप्लीट हो गई उसके बाद हमारा यह पैटर्न इस तरह से बन कर आया है देखें यही 16 रहीं हमने बार बार रपीट करते हुए जाना है जितनी आपको लेंथ चाहिए अपने स्वैटरियां कार्डिगन की इस त चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा थाकि आपको मेरी नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके यह देखें ज्यादा फंदों में मैंने इस डिजाइन को बनाया है तो इस तरह से इसकी लोकाई है तो सिर्फ हमने दो दो फं सब्सक्राइब डिजाइन है और यह जो डिजाइन है आप लेडिस कार्डिगन स्वेटर जैकेट जैकेट जैन स्वेटर पे खास तोर पर आप इसको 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 बना सकते हैं मफ्रल बना सकते हैं और देखें दोनों रंग में कितना प्यारा बनाने में भी अपेसान सा पैटन है आप विस्ट करने ह credit मुझे पैटन है उसका में बनाएगा है तो चलिए फिर उड़र basinद रंग में बनाएए तो मिलते हैं फिर हम अगरे एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद